कपकपाती हुई ठंड हो और हाथ में गर्मा गर्म गाजर का हलवा हो तो सोच के ही दिल खुश हो जाता है। हेलो एवरीवन, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए Authentic gajar halwa recipe पूरे टिप्स के साथ, परफेक्ट रेशियो के साथ। तो चलिए फिर मिलकर बनाते हैं ये winter special healthy and sweet recipe. तो दोस्तों, गाजर का चूज़ करते समय हमें ये ध्यान रखना है कि गाजर एक तो सॉफ्ट हो, फ्रेश हो, रेडिश हो और ऐसी गाजर का चूज़ करें जिसमें वाइट वाला हार्डी पार्ट कम से कम हो। तो गाजर का हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ किलो गाजर ली है, जिसे मैंने धोकर, छीलकर और ऊपर नीचे का पार्ट कट कर लिया है। तो अब हम ग्रेटर की सहायता से गाजर को ग्रेट कर लेंगे। तो लीजिए, हमने सारी गाजर को ग्रेट कर लिया है। और अब एक मोटे तले वाली कढ़ाई लेकर उसमें दो से तीन टेबल स्पून के आसपास घी ऐड करेंगे और घी को अच्छे से गर्म करेंगे। और जब घी गर्म हो जाए तब हम यहाँ पे dry frits ऐड करेंगे और उन्हें रोस्ट कर लेंगे। Dry frits आप अपनी पसंद की कोई भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर काजू, बादाम और पिस्ता ले रही हूँ। और रोस्ट होने के बाद हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो अब हम इसी घी में ग्रेट किया हुआ गाजर ऐड करेंगे और अब हम इसे पाँच मिनट के लिए कंटिन्यूसली चलाते हुए भून लेंगे। अब एक कप दूध यानी 240 ml दूध हम यहाँ पर इतनी क्वांटिटी में ऐड करेंगे। तो अब साथ ही साथ मैं ऐड करूँगी एक चुटकी Kesar. तो Kesar डालने से हलवे में एक अच्छा फ्लेवर तो आएगा ही, साथ ही साथ Kesar विंटर में शरीर को गर्माहट भी देता है। तो अब हम इसे 10 मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। तो अब 10 मिनट के बाद ढक्कन खोलने पर गाजर सॉफ्ट हो चुकी है और गाजर में से काफ़ी सारा पानी रिलीज़ हो चुका है। तो अब हम ढक्कन खोलकर ही पकाएंगे ताकि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो इवेपोरेट हो सके। तो अब आप देख सकते हैं हलवे में से एक्स्ट्रा मॉइस्चर जा चुका है। हमें इसे इतना ही मॉइस्ट रखना है, इससे ज़्यादा हमें ड्राई नहीं करना है। और अब आप चाहें तो यहाँ पर घी थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं, पर इतने घी में भी हलवा बहुत टेस्टी बनता है। और अब मैं ऐड करूँगी 250 ग्राम चीनी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चीनी के मेल्ट होते ही हलवा थोड़ा सा और मॉइस्ट होगा। अब हम गैस की हीट को मीडियम रखते हुए इसे थोड़ा सा और पका लेंगे। और बस अब हम ऐड करेंगे Mava. तो यहाँ पर मैंने टोटल 250 ग्राम Mava का यूज़ किया है। तो लीजिए, अब Mava भी मैंने डाल दिया है और थोड़ा सा Mava हम गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे। और अब मैं ऐड करूँगी Dry frits, जिनको हमने पहले ही घी में भून लिया था। और अब लास्ट में मैं ऐड करूँगी आधी चम्मच इलायची पाउडर और इसे मिक्स करेंगे। तो लीजिए, तैयार है गर्मा गर्म सुपर टेस्टी gajar halwa. तो फटाफट से ले चलते हैं अब हम इसे सर्विंग प्रोसेस पर।
और अब मैं गार्निश करूँगी इसे थोड़ा सा Mava डालकर और थोड़ा सा पिस्ता। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी? अच्छी लगी तो मेरे चैनल Sarita Raturi को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी में। Thanks for watching. नमस्कार।